नमस्कार दोस्तों, मैं Rajpal Chhoker Hamara Bharat YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। इतिहास के पन्नों से गुर्जर वीर गाथा। स्वतंत्र भारत में सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत का विभाजन होकर देश स्वतंत्र हुआ और भारतीय सेना भी हिंदू मुस्लिम के आधार पर विभाजित हो गई। पंजाब रेजिमेंट के मुसलमान गुर्जर अन्य मुसलमानों के साथ पाकिस्तान सेना में गए तथा हिंदू गुर्जरों की कंपनियां भारतीय सेना में रही। दूसरे विश्व युद्ध के अंत में यानी देश के विभाजन व स्वतंत्रता के थोड़े ही दिनों पहले अंग्रेज सरकार ने Gurjar Regiment की स्थापना स्वीकार कर ली थी और उसका सेंटर दिल्ली में बनाया जाना भी निश्चित कर दिया गया था। परंतु देश के विभाजन व स्वतंत्रता की महत्वपूर्ण समस्या के कारण Gurjar Regiment की स्थापना खटाई में पड़ गई थी। दूसरी तरफ गुर्जर महासभा निर्जीव हो चुकी थी तथा गुर्जर जाति में कोई उत्साही नेता नहीं था जो अंग्रेजों को याद दिलाकर देश के विभाजन व स्वतंत्रता से पहले ही Gurjar Regiment की स्थापना करा लेता। यह हो सकता है कि गुर्जर नेताओं ने यह सोचा हो कि जाते हुए अंग्रेजों से याचना करने के बजाय भारत की अपनी राष्ट्रीय सरकार द्वारा ही Gurjar Regiment की स्थापना करा ली जाएगी। परंतु स्वतंत्रता तथा विभाजन के समय पंजाब रेजिमेंट से अलग हुई गुर्जर कंपनियों को दिल्ली में रखकर अलग Gurjar Regiment की स्थापना न तो स्वतंत्र भारत की राष्ट्रीय सरकार ने ही की और न ही गुर्जर जाति के तत्कालीन नेताओं ने ही उसके लिए प्रयत्न किया, बल्कि किसी ने भारत सरकार को सुझाव के तौर पर याद तक भी नहीं दिलाया। इसलिए भारत सरकार ने उन गुर्जर कंपनियों को राजपूत रेजिमेंट में शामिल कर लिया और तब से राजपूत रेजिमेंट की बटालियनों में किसी में आधे और किसी में चौथाई गुर्जर होते हैं। इसके सिवाय तोपखाना, पैराशूट आदि अन्य रेजिमेंटों में तथा सेना के विभिन्न विभागों में भी भारी संख्या में गुर्जर सैनिक व अफसर हैं। परंतु Gurjar Regiment का भाव खटकता है। वर्तमान भारत सरकार तथा उसके उच्च अधिकारी Gurjar Regiment की मांग को यह कहकर ठुकराते रहे कि भारतीय गणतंत्र राज्य में जातीय रेजिमेंट बनाना उचित नहीं है, परंतु उनकी यह इस दलील के क्या मायने हैं, जबकि अन्य क्षत्रिय जातियों जाट, राजपूत, गोरखा, मराठा, डोगरा, सिख आदि की जातीय रेजिमेंट भारतीय सेना में अभी भी मौजूद है और उनसे भारत की धर्म व जाति निरपेक्षता निरपेक्षता पर कोई असर नहीं पड़ता। यह भी स्मरण रहे कि अंग्रेजों ने भारतीय सेना में अधिकतर उन्हीं जातियों की रेजिमेंट बनाई थी जिन्होंने अठारह ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेज़ों की पूरी सहायता करते हुए अपने देशवासियों को गोलियों व तोपों से उड़ाया था, जबकि गुर्जरों ने उसी स्वतंत्रता संग्राम में जूझ कर अपना सरसों, राज्य, जमींदारियाँ, जायदादें, धन जन व लाखों जाने बलिदान देकर कर दिया था, बलिदान कर दिया था। फिर भी भारत सरकार Gurjar Regiment का तो विरोध करती है, परंतु उन सब जातियों की रेजिमेंट मौजूद है जिनको अंग्रेज़ों ने स्थापित किया था। राजपूत रेजिमेंट की गुर्जर कंपनियों ने समय समय पर देश की रक्षा में वीरता से लड़ते हुए अपने प्राणों की आहुति दी है। हैदराबाद के पुलिस एक्शन में गुर्जर सैनिक व अफसर किसी के किसी से पीछे न रहे और कश्मीर में जब पाकिस्तानी लुटेरों ने लूट मार शुरू की और रियासत के एक बड़े भाग पर अधिकार कर लिया तो भारतीय सेना रियासत को बचाने के लिए भेजी गई, जिसमें राजपूत रेजिमेंट की गुर्जर कंपनियां भी थी। वीर गुर्जरों ने अपने अफसरों कर्नल गिरधारी सिंह आदि के नियंत्रण व निर्देशन में अपने सिरों को हथेली पर रखकर युद्ध किए और कश्मीर के अधिकांश भाग को पाकिस्तान के चंगुल में जाने से बचाने में सहायक हुए। कश्मीर के 10 लाख मुसलमान गुर्जर भी मर्द, औरत, बच्चे सब पाकिस्तानियों के विरुद्ध ललकार कर खड़े हो गए और भारतीय सेनाओं को सक्रिय सहायता दी। मुसलमान गुर्जर पीर हजरत निजामुद्दीन एक प्रभावशाली नेता था, जिसने श्री रणवीर एडिटर मिलाप महोदय को मुसलमान गुर्जरों की एक बड़ी घुड़सवार सेना दिखाकर कहा था कि यह गुर्जर फौज हर उस आदमी का साथ देगी जो हिंदुस्तान का साथ देगा। जैनी गुजरी, जिसने कबायली आक्रमण के दिनों में गुप्त रूप से तथा प्रत्यक्ष रूप से राष्ट्र की बड़ी सेवा की थी तथा हाथ में राइफल लेकर महिला सेना का नेतृत्व किया था, उससे इस देशभक्तिपूर्ण साहस को भुलाया नहीं जा सकता। सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में जब चीन ने भारत पर आक्रमण किया तो आक्रमण किया तो भी राजपूत रेजिमेंट की गुर्जर कंपनियों के बहादुर सैनिकों व अफसरों ने तथा अन्य रेजिमेंटों के गुर्जरों ने प्रबल शत्रु से जूझकर अपने प्राणों का बलिदान किया था। ढोला चौकी के आसपास विस्तृत क्षेत्रीय क्षेत्र द्वितीय व तृतीय राजपूत रेजिमेंट के गुर्जर वीरों के रक्त से पावन हो गए थे। खिंजेमान, डोला तथा सेला आदि पहाड़ियों पर बहाया गया उन भारत माता के वीर सपूतों का रक्त व बलिदान भुलाया नहीं जा सकता। लद्दाख में और विशेषकर चुशूल के मोर्चों पर गुर्जर सैनिकों व अफसरों का शौर्य, युद्ध कौशल तथा आत्म बलिदान सराहनीय था। चीन के इस भयानक आक्रमण में कई सौ गुर्जर वीरों ने अपने प्राण भारत माता की रक्षा में न्यौछावर किए थे। अनेक गुर्जर अफसरों व सैनिकों ने वीरता पदक तमगे प्राप्त किए थे। सन उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में जब पाकिस्तान ने कश्मीर में घुसपैठिए भेजकर घोर युद्ध आरंभ किया तो भी भारतीय सेना की अनेक रेजिमेंटों में गुर्जर सैनिकों व अफसरों ने वीरता के साथ लड़ते हुए अपने प्राणों की आहुति देकर शत्रु के छक्के छुड़ाए और भारत की रक्षा की। मेंढर, उड़ी, पूंछ, छंब, सियालकोट आदि सभी मोर्चों पर उन्होंने वीरता दिखाई थी। छम जोड़ियां सेक्टर में छठी राजपूत रेजिमेंट के गुजरों के वीरतापूर्वक युद्ध सराहनीय थे। कारगिल की प्रसिद्ध पहाड़ी जो लद्दाख जाने वाली सड़क के अति निकट होने के कारण बहुत महत्वपूर्ण थी, को कई बार विजय करना चौथी राजपूत रेजिमेंट की गुर्जर कंपनियों का ही काम था। पहली बार उस समय जब पाकिस्तान ने गुजरात प्रांत में रणकच्छ पर आक्रमण किया, तब कश्मीर स्थित चौथी राजपूत रेजिमेंट के गुजरों ने कारगिल की पहाड़ी पर जमी हुई पाकिस्तान की चौकियों पर आक्रमण करके घोर युद्ध के बाद उन्होंने उन्हें उखाड़ कर अपना अधिकार जमा लिया था। परंतु भारत सरकार ने उन चौकियों को समझौते के अनुसार पाकिस्तान को लौटा दिया था। दूसरी बार कश्मीर में ही युद्ध छिड़ जाने पर भारत सरकार तथा सुरक्षा विभाग को उस पहाड़ी के महत्व का ज्ञान हुआ, जिस पर भारी संख्या में पाकिस्तानी सैनिक व अफसर पहले से भी अधिक सुदृढ़ स्थिति में मोर्चे संभाल कर कश्मीर से लद्दाख जाने वाली एकमात्र सड़क को रोके हुए थे। उस पहाड़ी पर चढ़कर फिर अधिकार करना बड़ा कठिन था। उच्च सैनिक अधिकारियों ने विचार विमर्श के बाद चौथी राजपूत रेजिमेंट को ही फिर आदेश दिया और उक्त रेजिमेंट की गुर्जर कंपनियों ने तुरंत आक्रमण कर दिया तथा घोर संघर्ष और अनेक वीर योद्धाओं के दिल बलिदान के बाद गुर्जर व राजपूत योद्धा पहाड़ी पर चढ़कर चढ़ ही गए और पाकिस्तानियों को खदेड़ दिया। कश्मीर के कई लाख मुसलमान गुजरों ने जो सक्रिय सहायता व सहयोग भारतीय सेनाओं को दिया, उसको बुलाया नहीं जा सकता। उन्होंने ही पाकिस्तानी घुसपैठियों की कश्मीर में घुस जाने की सूचना सर्वप्रथम अधिकारियों को दी थी और बाद में अनेक स्थानों पर भारतीय सैनिकों का उबड़ खाबड़ पहाड़ी क्षेत्रों में सही रास्ते बता बताकर घुसपैठियों के ठिकानों का पता लगाना, लगाकर व बताकर पथ प्रदर्शन किया था। इसके सिवाय रास्ता भूले व भटके हुए भारतीय सैनिकों को पाकिस्तानियों से बचाकर अपने यहाँ रात में शरण देकर अगले रोज पाकिस्तानियों से बचाते हुए भारतीय सेना के अपने ठिकानों तक पहुंचाकर पूरी तरह सिद्ध करके दिखा दिया कि गुर्जर चाहे हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, सिख किसी भी धर्म को मानता हो, वह पहले भारतीय है और उसके बाद कुछ और। वास्तव में गुर्जरों की परंपरा सदा से यही रही है कि वे भारत व भारतीयता के लिए संघर्ष करते, युद्ध करते, लड़ते व मरते व मिटते रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। प्रिय दोस्तों, Hamara Bharat यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने सुझाव ज़्यादा से ज़्यादा दें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।